Hello students, UP board exam 2023 दे चुके सभी विद्यार्थियों के लिए उनके रिजल्ट को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट है। लगातार विद्यार्थियों का कमेंट आ रहा था कि सर जो है हम लोगों का रिजल्ट kab ayega, इस पर एक वीडियो बना दीजिए। तो आप देख सकते हो कि आज की अपडेट में आपके रिजल्ट को लेकर क्या खबर आई हुई है। इसमें बताया जा रहा है कि समय से पूर्व मूल्यांकन होने से अप्रैल में आ सकता है परिणाम। ठीक है, देखिए आपकी जो कॉपियों की चेकिंग थी उसका जो भी समय निर्धारित किया गया था उससे पहले ही कॉपियां चेक हो रही हैं। ठीक है, जो भी आपका समय था निर्धारित समय से पहले ही कॉपियां चेक हुई जा रही हैं। तो ऐसे में कयास लगाया जा रहा है कि आपका जो परिणाम है वो अप्रैल में आ सकता है। यहाँ पर देख सकते हो लिखा है यूपी बोर्ड ने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 की तीन दशमलव एक नौ करोड़ उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के लिए पंद्रह दिन निर्धारित किए थे, लेकिन छः दिन में यानी गुरुवार को ही आधी से ज़्यादा उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कर लिया गया है। ठीक है, और ये इतनी उत्तर पुस्तिकाएं जांची जा चुकी हैं, जबकि मूल्यांकन पूरा होने की अंतिम तिथि एक अप्रैल है। इस तरह 18 मार्च से शुरू हुआ मूल्यांकन तय समय से पहले ही पूरा हो जाएगा। देख पा रहे हो ना यहाँ पर। तो उधर हाई स्कूल की ओएमआर सीट पर कराई गई हर विषय की 20 अंकों की परीक्षा का मूल्यांकन परीक्षा के दौरान ही शुरू करा दिया गया था। तो ऐसे में अप्रैल माह में परिणाम घोषित किया जा सकता है। पिछले वर्ष हाई स्कूल इंटरमीडिएट का परिणाम 18 जून को घोषित किया गया था। इस बार उम्मीद है कि आपका परिणाम जल्द आएगा, ठीक है ना, क्योंकि देखिए जो ओएमआर सीट चेक होती है आपकी, वो तो भैया मशीन से चेक होती है, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं, समय नहीं लगेगा। और आपकी जो उत्तर पुस्तिकाएं हैं वो समय से पहले चेक हो रही हैं, तो जाहिर सी बात है आपका result अप्रैल माह में आने की प्रबल संभावना है। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों को एक छोटी सी अपडेट अच्छी लगी होगी। दोस्तों में इसे शेयर जरूर करें। आपको हम नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।